विधानसभा चुनाव 2023 के लिए राजनीतिक दलों की सक्रियता अपने चरम पर है। नामांकन की प्रक्रिया अपने आखिरी दौर पर है। इस बीच अगर sirmaur vidhansabha क्षेत्र की राजनीतिक समीकरणों की बात करें तो यहां इस बार का मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है। कॉंग्रेस bjp के साथ इस बार बहुजन समाज पार्टी ने लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचा है। माना जा रहा है कि इस बार बहुजन समाज पार्टी इस सीट पर बेहतर प्रदर्शन कर राजनीतिक विश्लेषकों को चौंका सकती है। दरअसल bsp ने इस बार रिटायर्ड पुलिस अधिकारी bd pandey पर अपना दांव लगाया है, जबकि भाजपा की ओर से दो बार के विधायक और रीवा राजघराने से ताल्लुक रखने वाले divraj singh मैदान पर हैं। वहीं कॉंग्रेस ने पूर्व विधायक और आदिवासी नेता राम गरीब कोल को अपना प्रत्याशी घोषित किया है। इसके अलावा समाजवादी पार्टी से पूर्व विधायक लक्ष्मण तिवारी और आम आदमी पार्टी से सरिता पांडे चुनावी मैदान पर हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो राष्ट्रीय दलों के साथ साथ क्षेत्रीय दल भी क्षेत्र में धमा चौकड़ी मचाए हुए हैं। इधर राजनीतिक पंडितों की माने तो sirmour vidhansabha में इस बार bjp के divraj singh की सीधी लड़ाई बहुजन समाज पार्टी के bd pandey से है। पिछले कई वर्षों से bd pandey समाज सेवा से जुड़े हुए हैं। यही कारण है कि जब उन्होंने चुनाव लड़ने का फैसला लिया तो आम लोगों ने उनके फैसले को हाथों हाथ लेते हुए उन्हें sirmour vidhansabha क्षेत्र की लड़ाई का योद्धा बताने लगे। कहा जाता है कि bd pandey न केवल ब्राह्मण समाज बल्कि ओबीसी, एससी, एसटी मतदाताओं में भी अपना वर्चस्व बनाए हुए हैं। वहीं दूसरी ओर divraj singh के 10 वर्ष के कार्यकाल के बाद अब एंटी इनकम्बेंसी जैसी चीज भी उभर कर सामने आ रही है। वहीं लोगों का मानना है कि रीवा जिले के महत्वपूर्ण विधानसभा sirmaur में विकास कार्यों को उसी तरह से मूर्त रूप नहीं दिया गया जैसे कि इस क्षेत्र के लिए विकास होने चाहिए थे। प्राकृतिक संपदा से परिपूर्ण इस क्षेत्र की हमेशा से अपेक्षा की जाती रही। स्कूल, कॉलेज, स्वास्थ्य सुविधा, बिजली, पानी, सड़क आदि सुविधाओं में भी यह क्षेत्र पिछड़ेपन का शिकार बना हुआ है। ऐसे में लोग अब नए चेहरे की तलाश में हैं जो न केवल जनता के मूलभूत सुविधाओं का ध्यान रखे बल्कि क्षेत्र का समुचित विकास कर सके।